के बारे में जानेंगे और उससे बनने वाली क्वेश्चनों को देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस बन सकती है। चलिए पढ़ते हैं। पहले जानते हैं, पढ़ेंगे आज के सेशंस में क्या पढ़ने वाले हैं। आज के सेशंस में पढ़ने वाले हैं कि बहुलक क्या है, बहुलक कैसे बना है, बहुलक किन शब्दों से मिलकर बना है, इसको जानेंगे। फिर जानेंगे कि बहुलक बनने के बाद कैसे बनता है उसको जानेंगे, और बहुलक के कौन-कौन से प्रकार हो सकते हैं इसको जानेंगे। फिर इसके आगे कुछ और भी जानेंगे आगे के स्लाइड में। पहले समझते हैं कि बहुलक है क्या। पहला तो क्वेश्चन यही बना कि बहुलक क्या है, बहुलक क्या है। हम देख रहे हैं कि बहुलक या पॉलीमर्स, बहुलक या पॉलीमर्स क्या है। तो बहुलक या पॉलीमर्स देखा जाए तो बहुलक जो शब्द बना है इसमें दो शब्दों से मिलकर बना है। एक तो शब्द दिखाई दे रहा होगा बहु और दूसरा होता है लक। उसी प्रकार जब हम पॉलीमर में देखते हैं तो दो शब्द दिखाई देता है, एक होता है पॉली और दूसरा होता है मर। यानी कि बहुत सारे एकलक से मिलाकर बहुलक बनता है। उसी प्रकार पॉली और मर, पॉली शब्द का जो अर्थ होता है, पॉली मतलब होता है मैनी, मैनी मतलब बहुत, पॉली मतलब कि बहुत, और मर्स, मर्स का यहाँ पे इंडिकेट मरना नहीं होता है, मर्स मतलब यहाँ पर यूनिट या इकाई से लिया गया, यूनिट या इकाई से लिया गया है मर्स को, और पॉली का मतलब होता है बहुत। तो कोई पूछे कि पॉलीमर्स क्या है तो कहेंगे कि बहुत सारा एकलकों से मिलकर या बहुत सारा जो छोटी-छोटी इकाई है, इकाइयों से मिलकर जब एक संयुक्त रूप में आ जाता है उसी को बहुलक कहते हैं। फिर से समझते हैं कि बहुलक क्या है। हिंदी में कहें कि बहुलक क्या है तो कहेंगे कि एकलक, एकलक यानी कि monomer, एकलक या monomer के मिलने से जो निर्माण होता है उसको बहुलक कहते हैं। आगे समझने वाले हैं हम लोग कि एकलक होता क्या है, एकलक काम कैसे करता है, इसको भी समझेंगे आगे के, लेकिन अभी समझ लेते हैं कि बहुलक क्या है। तो जो एकलक होता है, एकलक से मिलकर ही पॉलीमर्स का निर्माण होता है। एक होता है पॉली, दूसरा होता है मर्स। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि पॉलीमर्स क्या है। तो कहेंगे कि जो छोटे-छोटे इकाई है, यानी कि बहुत सारा इकाइयों से मिलकर पॉलीमर्स बनता है। जैसे हम लोग समझते हैं कि पॉलीथीन क्या है, एक polymer ही तो है।
पॉलीथीन क्या है, एक बहुलक ही तो है, लेकिन पॉलीथीन जो है, जो बहुलक है, किसका बहुलक है, यानी कि किससे मिलकर बना है। तो पता होगा हम लोगों को कि जो पॉलीथीन होता है एथिलीन या एथिन के बहुली से, यानी कि जो एथिलीन होता है या एथिन होता है, उनके मिलाकर बनाने से ही क्या होता है, पॉलीथीन का निर्माण होता है। तो उसके बारे में समझेंगे। उसी प्रकार बहुलक भी उसी वही है। बहुलक क्या बनता कैसे है, तो बहुलक कहा जाता है कि एकलक, एकलक मतलब कि monomer. इस शब्द को आप भली भांति ध्यान से देखें, क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन यहीं से बनता है कि पॉलीथीन का monomer क्या होता है, या पॉलीथीन जो बहुलक होता है उसका एकलक क्या होता है। एकलक से ही मिलकर बहुलक बनता है। तो पूछेगा कि तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि इसका बहुलक बताइए, एकलक दे देगा, या एकलक दे के बहुलक पूछेगा। तो जब बहुलक पूछता है और एकलक देता है तो उसको समझते हैं। बहुलक बनता कैसे है, जब एकलक, एकलक जैसे क्या, तो जैसे पॉलीथीन बनाने के लिए जो पॉलीथीन होता है, पॉलीथीन बनाने के लिए हम एथीन या एथिलीन, एथीन या एथिलीन का प्रयोग करते हैं। तो जो एथीन या एथिलीन है यह पॉलीथीन का एकलक है, यानी कि पॉलीथीन बनाने के लिए जिस यूनिट्स का प्रयोग किया गया है, जिस इकाई का प्रयोग किया गया है, वही monomer या एकलक होता है। इंग्लिश में इसे monomer जबकि हिंदी में इसे एकलक कहते हैं। तो कोई पूछे कि पॉलीथीन में एकलक क्या है, तो कहेंगे एथीन या एथिलीन जो होता है एकलक होता है। वहीं पॉलीथीन क्या है, तो एक polymer है या बहुलक है। इस सबको और आगे समझते हैं। जैसे कोई पूछता है कि प्रोटीन, प्रोटीन बनता किससे है, तो प्रोटीन कहा जाता है कि एमिनो एसिड से बनता है, एमिनो अम्ल से बनता है। तो जो प्रोटीन बनता है, अगर प्रोटीन की बात कहा जाए कि प्रोटीन, प्रोटीन की बात कहा जाए तो प्रोटीन क्या है, एक प्राकृतिक बहुलक है। आगे समझेंगे कि प्राकृतिक बहुलक क्या है। तो प्रोटीन एक प्राकृतिक बहुलक है, और प्रोटीन जब एक प्राकृतिक बहुलक है तो कहीं ना कहीं इसका कोई ना कोई तो polymer होगा। सॉरी, polymer नहीं, प्रोटीन तो खुद polymer है, इसका कोई ना कोई monomer होगा। तो प्रोटीन का कौन सा monomer है या प्रोटीन का कौन सा एकलक है, तो हमको पता है कि एमिनो एसिड से, किसको, अमीनो एसिड से अमीनो एसिड से मिलकर प्रोटीन बनता है। तो जो अमीनो एसिड होता है, क्योंकि पता है कि 20 अमीनो एसिड से मिलाकर एक प्रोटीन बनता है, तो जो 20 अमीनो एसिड, एक एक अमीनो एसिड, एक अमीनो एसिड, एक एक अमीनो एसिड से मिलकर 20 अमीनो एसिड जब होता है तो प्रोटीन का निर्माण होता है। मतलब कि जो इकाई यूनिट्स, जो एक इकाई है उस इकाई को जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के एक लंबी श्रृंखला बन जाती है। जब लंबी श्रृंखला बन जाती है तब मिला के बहुलक बनता है। तो कोई पूछे कि बहुलक क्या है, तो कहेंगे कि बहुत सारे एकलक का या बहुत सारे मोनोमर को जब एक साथ जोड़कर एक श्रृंखला बना दी जाती है तो उसको बहुलक कहते हैं। तो आशा होगा कि आप लोगों को बहुलक समझ में आ गया होगा कि पॉलीमर्स क्या है। पॉलीमर्स मोनोमर्स का समूह है, यानी कि मोनोमर्स, मोनोमर्स जब भी कहें यानी कि क्या, एकलक। जब एकलक को जोड़ते चले जाएंगे, जब एकलक जुड़ता चला जाता है तो पॉलीमर्स का निर्माण होता है, क्योंकि पॉलीमर्स दो ही शब्द से बना है। अगर ध्यान से फिर से देखें तो कहेंगे कि पॉली और मर्स, या हिंदी में देखें तो कहेंगे बहुत लक, यानी कि बहुत सारे एकलक के मिलाकर बहुलक बनता है। या पॉलीमर्स क्या है, तो बहुत सारे मोनोमर्स को जुड़कर एक क्या बनता है, पॉलीमर्स का निर्माण होता है। तो आशा होगा कि इस बातों को हमने, हम लोगों ने समझ लिया होगा। अब आते हैं इसके आगे, समझते हैं कि आगे क्या होने वाली है, इसके आगे क्या हो सकता है। तो यहां समझ लिए कि पॉलीमर्स क्या है, पॉलीमर्स क्लियर हो गया होगा। पॉलीमर्स क्या था, तो कहेंगे कि बहुत सारे मोनोमर्स की जब एक श्रृंखला बन जाती है तो पॉलीमर्स का निर्माण होता है। या कह सकते हैं कि जो बहुत सारे एकलक के मिल जाने से बहुलक का निर्माण होता है। मोनोमर भी क्लियर हो गया होगा कि मोनोमर कहते किसको है। जैसे कि पॉलीथीन को बनाने के लिए हम एथिलीन लगाते हैं, एथिलीन का प्रयोग करते हैं। पूछता है कि पॉलीथीन किससे बनता है, तो एथिलीन या एथिन से बनता है। तो जो एथिलीन या एथिन होता है वे मोनोमर या एकलक हुआ, और जो पॉलीथीन बना वे बहुलक या polymer हुआ। उसी प्रकार प्रोटीन का लिया गया था तो प्रोटीन एमिनो एसिड से मिलकर बनता है, तो जो एमिनो एसिड है वे क्या हुआ, monomer या एकलक हुआ, और जो सॉरी जो एमिनो एसिड है monomer या एकलक हुआ, और प्रोटीन जो होता है क्या होता है, बहुलक या पॉलीमर्स होता है।
अब रहा बात कि बनता कैसे है बहुलक। जब बहुत सारे, जब बहुत सारे मोनोमर्स यानी कि एकलक या बहुत सारे मोनोमर्स को जब हाई प्रेशर यानी एचपी मतलब कि हाई प्रेशर और एचटी मतलब कि हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर्स पे जब मोनोमर्स को गर्म किया जाता है, मतलब कि उसको प्रेशर्स भी अधिक, ऊपर से तापमान भी अधिक दे दिया जाता है, तो मोनोमर्स, एक मोनोमर्स नहीं बहुत सारे मोनोमर्स जुड़ के क्या करते हैं, बहुलक का निर्माण करते हैं या पॉलीमर्स का निर्माण करते हैं। यानी कि बहुलक के निर्माण करने के लिए हमें एकलकों को हाई प्रेशर और उच्च तापमान पे यानी कि उच्च दाब और उच्च तापमान पे जब प्रक्रिया कराई जाती है तो क्या हो जाता है, बहुलक का निर्माण होता है। फिर वही क्वेश्चन बनता है कि जब मोनोमर्स को हाई प्रेशर या हाई टेम्परेचर्स पे जब क्रिया कराई जाती है तो इस क्रिया को बहुलीकरण कहते हैं, पॉलीमराइजेशन। यानी कि मोनोमर्स को पॉलीमर्स में बदलना की जो क्रिया होगी, यानी जो मोनोमर्स है उनकी क्रिया को पॉलीमर्स में बदलने की जो क्रिया होगी उसी को हम कहेंगे कि बहुलक। यानी कि मोनोमर से पॉलीमर्स बनना, यानी कि एकलक से बहुलक बनना। जब एकलक से बहुलक बनाने की जो क्रिया, जो कार्य हो रहा होगा, उस क्रिया को बहुलीकरण कहते हैं। उस क्रिया को क्या कहते हैं, तो बहुलीकरण कहते हैं या पॉलीमर्स कहते हैं, पॉलीमराइजेशंस कहते हैं। अब आते हैं कि कुछ बहुलक के एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं। तो कुछ बहुलक के एग्जाम्पल्स में ले सकते हैं कि रबर। रबर भी क्या है, एक बहुलक ही है। आपको पता होगा कि रबर Aisoprin से बनता है, तो Aisoprin यहाँ पे मोनोमर और रबर क्या होगा, पॉलीमर्स होगा। उसी प्रकार प्लास्टिक है, रेशा है इत्यादि। बहुत सारा आगे जाके अलग-अलग पॉलीमर्स के मोनोमर्स भी पढ़ेंगे तो उसको देख लेते। बस यहाँ से एग्जाम्पल के रूप में समझ सकते हैं कि रबर, प्लास्टिक, रेशा इत्यादि। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं आगे पढ़ते हैं कि आगे क्या कहता है। बोला कि जो बहुलक है या जो पॉलीमर्स होता है या बहुलक, उसके कौन-कौन से प्रकार होते हैं, यानी कि बहुलक को आप बांट सकते हैं, कितने भागों में बांट सकते हैं। बहुलक के प्रकार को अगर देखा जाए तो बहुलक को हम तीन भागों में बांट के पढ़ सकते हैं, यानी बहुलक को हम तीन कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला होता है प्राकृतिक बहुलक यानी कि नेचुरल पॉलीमर्स। प्राकृतिक बहुलक या नेचुरल जो नेचुरल जो पॉलीमर्स होता है उसको जानते हैं। दूसरा होता है संश्लिष्ट बहुलक यानी कि सिंथेटिक पॉलीमर्स। तीसरा अर्ध संश्लेषित बहुलक यानी कि सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स।
कौन कौन, फिर से समझते हैं। पहला हुआ प्राकृतिक बहुलक, दूसरा होता है संश्लेषित बहुलक, और जो तीसरा होता है उसको कहते हैं अर्ध संश्लेषित बहुलक, यानी कि नेचुरल पॉलीमर्स, सिंथेटिक पॉलीमर्स और सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स। यानी कि जो बहुलक है इसको तीन भागों में बांट के पढ़ा जा सकता है। प्राकृतिक बहुलक या नेचुरल पॉलीमर्स क्या होते हैं, कौन कौन से होते हैं, तो कहेंगे कि cellulose, starch, glycogen, protein, DNA और रबर। संश्लेषित polymer या सिंथेटिक पॉलीमर्स जो होता है उसको क्या कहते हैं, तो polythene, plastic, nylon, polyester, polyvinyl chloride, bakelite, melamine इत्यादि। अर्ध संश्लेषित में कौन होता है, तो रेयॉन। उसके अलावे सेलुलोज पे आधारित जो कृत्रिम बहुलक बनते हैं वे भी क्या होते हैं, अर्ध संश्लेषित बहुलक होते हैं। ये तो कुछ एग्जाम्पल हुए। प्राकृतिक बहुलक कहते किसको है, बहुलक समझ में आ गया होगा, बहुलक के प्रकार भी समझ में आ गए। बहुलक के प्रकार कितने होंगे, तो तीन कहेंगे। पहला प्राकृतिक बहुलक, दूसरा संश्लेषित बहुलक जो संश्लेषित होता है, और तीसरा होता है अर्ध संश्लेषित। तीन गो। प्राकृतिक बहुलक क्या है, यानी कि नेचुरल पॉलीमर्स कहते किसको हैं, तो प्राकृतिक बहुलक यानी कि वैसा बहुलक जिसे हम जंतु और पेड़ पौधों से प्राप्त करते हैं, जीव जंतु और पेड़ पौधों से प्राप्त करके बहुलक के रूप में प्राप्त करते हैं, उसको हम प्राकृतिक बहुलक कहते हैं। यानी कहेंगे कि प्राकृतिक बहुलक प्राप्त कैसे होता है, तो कहेंगे कि प्राकृतिक बहुलक जो होता है, प्राकृतिक बहुलक प्राप्त कैसे होता है, तो कहेंगे कि जंतु और पादप से। किससे प्राप्त होता है, तो जंतु और पादप से। जंतु मतलब कि जीव जंतु से जो हमें पॉलीमर्स प्राप्त होता है उसको भी प्राकृतिक बहुलक, या जो हमें पादप से, जैसे सेलुलोज, हमको पता है कि सेलुलोज पेड़ पौधे में पाया जाता है, क्योंकि अगर क्वेश्चंस बनता है कि पौधे, पेड़ पौधे की कोशिका भित्ति, सेल वाल किसका बना होता है, यानी कि कोशिका भित्ति किसका बना होता है, तो सेलुलोज का। तो सेलुलोज एक ऐसा है पादप में पाया जाने वाला पेड़ पौधे में, क्योंकि जंतु और पादप में मुख्यतः अंतर ही कहा जाता है कि जंतु में सेलुलोज नहीं पाया जाता है, कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है, जबकि पेड़ पौधे में कोशिका भित्ति पाई जाती है।
तो सेलुलोज देखते हैं कि सेलुलोज क्या है, जंतु में न पाके पादप में पाए जाने वाला क्या है, एक बहुलक है। समझेंगे कि सेलुलोज बनता कैसे, किसका मतलब सेलुलोज का, सेलुलोज तो पॉलीमर हुआ, लेकिन इसका मोनोमर्स कौन होगा, इसको आगे के स्लाइड में समझेंगे कि सेलुलोज का मोनोमर क्या है। यह पॉलीमर है तो मोनोमर भी होगा, स्टार्च भी पॉलीमर्स है तो इसका भी मोनोमर होगा। ग्लाइकोजन और प्रोटीन, डीएनए, ग्लाइकोजन प्रोटीन देखते हैं, प्रोटीन, प्रोटीन जंतु में भी पाया जाता है, जो प्रोटीन जंतु में पाया जाता है उसको भी प्रोटीन। ग्लाइकोजन जो ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में जो संग्रहित रहता है वो भी तो जंतु में पाया जाता है। तो जहां देखते हैं कि प्राकृतिक बहुलक में हमें पेड़ पौधों से और जंतु से प्राप्त होने वाले बहुलकों को ज्ञात करना होता है। तो प्राकृतिक बहुलक कहेंगे किसको, तो वैसा बहुलक जो हमें जंतु या पादप से प्राप्त हो, वैसा बहुलक जो हमें जंतु या पादप से प्राप्त हो उसको हम प्राकृतिक बहुलक कहेंगे। संश्लिष्ट बहुलक क्या है? संश्लिष्ट बहुलक यानी सिंथेटिक पॉलीमर्स कहेंगे कि वैसा बहुलक जिसे जंतु या पादप से नहीं, हमने रसायन विधि के द्वारा यानी केमिकल, केमिकल के द्वारा इसको केमिकल चेंजिंग करके केमिकल से बनाया हो, यानी रासायनिक तौर पर हमने तैयार किया हो। जब रासायनिक रूप से तैयार किया जाएगा तो उसको कहेंगे संश्लिष्ट बहुलक यानी कि सिंथेटिक पॉलीमर्स। क्योंकि पॉलीथीन की अगर बात करें तो पॉलीथीन एथिलीन से या एथिन से बनता है, जो कि केमिकल ही है, कोई ऐसा नहीं है कि एथिलीन या एथिन जो होता, ठीक है, एथिलीन कहीं पाया भी जाता है तो उसको छोड़ते हैं। प्लास्टिक हुआ, नायलॉन हुआ, पॉलिस्टर हुआ, पॉलीविनिल क्लोराइड हुआ, बैकेलाइट हुआ, मेलेमाइन हुआ। तो वैसा बहुलक जिसे जंतु या पेड़ पौधे में प्राप्त नहीं किया जाता है, से नहीं प्राप्त किया जाता है, उसको संश्लिष्ट बहुलक, भले ही उसे रसायन के द्वारा ही तैयार किया जाता है। तो जिसे प्राकृतिक के द्वारा पाया जाए प्राकृतिक बहुलक, जिसे रसायन के द्वारा तैयार किया जाए उसको सिंथेटिक पॉलीमर्स या संश्लेषित बहुलक कहते हैं। अर्ध संश्लेषित बहुलक क्या है? अर्ध संश्लेषित, यहाँ नाम से ही क्लियर हो रहा है कि संश्लेषित तो है लेकिन आधा आधा, यानी कि प्राकृतिक बहुलक और संश्लेषित बहुलक दोनों को मिलाकर बनाया जाता है। सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स क्या होता है कि प्राकृतिक बहुलक को लेकर उसमें कुछ रासायनिक प्रक्रिया करा के कुछ बहुलक को तैयार किया जाता है, यानी कि प्राकृतिक बहुलक प्लस संश्लेषित बहुलक को मिलाकर अर्ध संश्लेषित बहुलक यानी कि सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स बनाते हैं, यानी कि रेयॉन जैसे बनाते हैं।
रेयॉन हुआ, सेलुलोज हुआ। सेलुलोज पे आधारित कुछ कृत्रिम बनते हैं, जैसे सेलुलोज से जो कागज की लुगदी होता है उससे कुछ बहुलकों को तैयार किया जाता है, तो उसको कहेंगे रेयॉन, और सेलुलोज पे आधारित कुछ बहुलक हैं उसको ले लेंगे। तो यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि अभी हमने क्या क्या जाना कि बहुलक क्या है। तो बहुलक क्या है कि बहुत सारे एकलकों को मिलाकर बनता है उसको बहुलक कहते हैं। या पॉलीमर्स क्या है, तो बहुत सारे मोनोमर्स को मिलाकर जो बनता है उसको पॉलीमर्स कहते हैं। मोनोमर से पॉलीमर्स बनने की घटना को पॉलीमराइजेशंस कहते हैं। एकलक से बहुलक बनने की घटना को बहुलीकरण कहते हैं। और इसके कुछ एग्जाम्पल फिर हुआ बहुलक के प्रकार कौन हुए, तो प्राकृतिक बहुलक, संश्लेषित बहुलक और अर्धसंश्लेषित बहुलक। प्राकृतिक बहुलक जो जंतु और पादप के द्वारा प्राप्त किया जाता है उसको प्राकृतिक बहुलक, जो रसायन के द्वारा तैयार किया जाता है उसको सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स कहते हैं, जैसे पॉलीथीन, प्लास्टिक इत्यादि। अर्धसंश्लेषित बहुलक क्या है, सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स, तो जिसे दोनों का कॉम्बिनेशन करके बनाया जाता है उसको देखते हैं। और इसके आगे अगले स्लाइड में देखते हैं। पढ़ लिया है जो, अब आगे देखते हैं आगे में क्या पढ़ना था। आगे में हमें पढ़ना है कि जो बहुलक, प्राकृतिक बहुलक, संश्लिष्ट जो बहुलक था और जो अर्धसंश्लिष्ट जो बहुलक था, यानी कि नेचुरल पॉलीमर्स और जो सिंथेटिक पॉलीमर्स था और सेमी सिंथेटिक पॉलीमर्स था उसको देखते हैं। प्राकृतिक बहुलक जो था या जो नेचुरल पॉलीमर्स था उसके एकलक, इसमें क्या करेंगे कि जो इस स्लाइड में है, इस स्लाइड में पढ़ने वाले हैं हम लोग कि जो सेलुलोज है एक प्राकृतिक बहुलक है, स्टार्च भी एक प्राकृतिक बहुलक है, ग्लाइकोजन भी, प्रोटीन, डीएनए, प्राकृतिक रबर इत्यादि जो था एक प्राकृतिक बहुलक था। जहां हमने देखा था कि कृत्रिम रबर हुआ, प्लास्टिक हुआ, वे संश्लिष्ट रबर था। तो आज हम लोग पढ़ेंगे कि जो प्राकृतिक रबर है, जो इसमें पढ़ने वाले हैं कि प्राकृतिक रबर, प्राकृतिक रबर यहाँ, कृत्रिम रबर यहाँ पढ़ेंगे। प्राकृतिक बहुलक में क्या पढ़ेंगे कि प्राकृतिक बहुलक के कौन-कौन से प्राकृतिक बहुलक हैं और इनके कौन-कौन से एकलक या monomer हैं उसको जानते हैं। पहला आता है सेलुलोज। सेलुलोज हमको पता है कि प्राकृतिक बहुलक पहले ही देख चुके हैं कि प्राकृतिक बहुलक वो बहुलक होता है जिनके, जिनकी प्राप्ति या तो पादप से या जंतु से होता है, उसको प्राकृतिक बहुलक कहते हैं। प्राकृतिक बहुलक के साथ पहला हम लोग पढ़े थे सेलुलोज। सेलुलोज जो है एक प्राकृतिक बहुलक है और पता है कि जब कोई बहुलक होगा तो उसका कोई ना कोई एकलक भी होगा, जब कोई polymer होगा उसका monomer भी होगा। तो सेलुलोज जो होता है वह पॉलीसेकेराइड, जो पॉलीसेकेराइड होता है, पॉलीसेकेराइड जो monomer होता है उसका polymer है। दिखाई यहाँ पे दे रहा होगा कि पॉली तब सेकेराइड। अगर कोई पूछे कि जो सेलुलोज है, सेलुलोज में कौन सा monomer है, तो कहेंगे कि सेकेराइड जो monomer है। पॉलीसेकेराइड मतलब कि पॉली जो लगा हुआ है, पॉलीमर्स बनाने के लिए सेकेराइड का प्रयोग किया गया है। यानी कि सेलुलोज का monomer क्या है, तो सेलुलोज का monomer कहेंगे कि सेकेराइड है, क्योंकि सेलुलोज जब भी बनेगा एक polymer है और polymer के लिए हमें क्या, तो पॉलीसेकेराइड का प्रयोग किया गया। उसी प्रकार स्टार्च, स्टार्च को ही मंड भी कहा जाता है। जो स्टार्च या मंड होता है इसका monomer क्या है, स्टार्च कैसे बना, यानी कि स्टार्च के लिए किस monomer का या किस एकलक का प्रयोग किए हैं उसको देखेंगे तो कहेंगे कि स्टार्च के लिए जिस एकलक का प्रयोग किया गया है वह ग्लूकोज है, ग्लूकोज C six H बार ओ सिक्स। यानी कि स्टार्च को बनाने के लिए जिस स्टार्च को बना है बहुलक, वे एकलक के रूप में ग्लूकोज का प्रयोग किया है, ग्लूकोज का। अगला है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन जो बहुलक है या जो polymer है उसमें किस बहुलक का प्रयोग किया, किस monomer का प्रयोग किया गया है या किस एकलक का प्रयोग किया गया है, तो कहेंगे कि ग्लूकोज का। यानी कि स्टार्च में भी ग्लूकोज का, ग्लाइकोजन में भी ग्लूकोज का, दोनों के रूप में monomer क्या होगा, ग्लूकोज ही होगा। अगला है प्रोटीन। प्रोटीन पहले भी बताए हैं कि प्रोटीन जो होता है एमिनो एसिड्स जो monomer होता है उसका polymer है। तो कोई पूछे कि प्रोटीन किसका पॉलीमर्स है या किसका बहुलक है, तो कहेंगे कि एमिनो एसिड का क्या है, बहुलक। उसी प्रकार जो डीएनए होता है, डीएनए जो बना बनता है वे किसका, यानी डीएनए बहुलक है लेकिन उसका एकलक या monomer क्या होता है, तो न्यूक्लिक एसिड होता है। यानी कि न्यूक्लिक एसिड जो monomer के रूप में काम करता है, और जब न्यूक्लिक एसिड monomer के रूप में काम करता है तब डीएनए का क्या होता है, निर्माण होता है। यानी डीएनए का monomer क्या है, तो कहेंगे कि न्यूक्लिक एसिड है। अब आते हैं प्राकृतिक रबर। रबर, प्राकृतिक रबर जो है, जो प्राकृतिक रबर हम प्रयोग में लाते हैं, प्राकृतिक रबर किसका, जो प्राकृतिक रबर है किसका monomer है, तो कहेंगे कि प्राकृतिक रबर Aisoprin का क्या है, बनता है। प्राकृतिक रबर Aisoprin नामक जो एकलक होता है उससे बनता है। Aisoprin का अगर कोई पूछे सूत्र क्या है, तो कहेंगे कि सी फाइव एच एट होता है। प्राकृतिक रबर का monomer या एकलक क्या है, तो monomer और एकलक कहेंगे Aisoprin है, और Aisoprin का सूत्र के रूप में सी फाइव और एच एट का प्रयोग किया जाता है।
अब रहा बात कि जो Aisoprin है, जो Aisoprin नामक जो बहुलक है और जो monomer है, Aisoprin नामक जो monomer है, इसका प्रयोग कैसे किया जाता है, तो प्राकृतिक रबर बनाने में किया जाता है। अब Aisoprin कहाँ से प्राप्त होता है? Aisoprin जो होता है रबर का एक पौधा होता है, उस रबर के पौधे का नाम होता है हैबिया ब्राजिलिनिया सिया। हैविया ब्राजिलिनिसिया जो होता है, हैविया ब्राजिलिनिसिया। कोई पूछे कि Aisoprin किस पौधे से प्राप्त किया जाता है, तो कहेंगे कि हैविया ब्राजिलिनिसिया जो पौधा होता है उससे Aisoprin की प्राप्ति होती है। तो ये सारे के सारे क्या हैं, एकलक या monomer हुए, इधर क्या हुए, बहुलक हुए, यानी कि polymer हुए। प्राकृतिक रबर देख लिए कि प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है, तो कहेंगे कि Aisoprin जो एकलक होता है उसी का क्या है, बहुलक है। हैबिया ब्राजिलिनिसिया से पौधे से हमें Aisoprin की प्राप्ति होती है, Aisoprin monomer के रूप में काम करता है और प्राकृतिक रबर क्या है, बहुलक है। रबर में क्या होता है कि जो प्राकृतिक रबर जब प्राप्त होता है, जब Aisoprin या हैविया ब्राजिलिनिसिया से जब प्राप्त रबर होता है, इसमें प्रत्यस्थता यानी कि इलास्टिसिटी का गुण इतना अधिक होता है रबर में उच्च प्रत्यस्थता के कारण, यानी कि जब प्राकृतिक रबर में जब शुरुआत में रबर होता है तो उसमें क्या होता है कि प्रत्यस्थता यानी कि इलास्टिसिटी खींचने पर बढ़ता और फिर छोड़ देने पर फिर अपने जगह पर आ जाता है, यानी कि रबर उच्च प्रत्यस्थता के गुण के कारण, यानी कि रबर में जब उच्च प्रत्यस्थता के गुण के कारण इसे प्रत्यस्थता बहुलक भी या इसे इलास्टोमर भी कहा जाता है, इलास्टोमर भी कहा जाता है। रबर में उच्च प्रत्यस्थता के कारण इसे प्रत्यास्थ बहुलक या इलास्टोमर भी कहा जाता है। ये हमने प्राकृतिक रबर को देखा और प्राकृतिक बहुलक के रूप में देखा। प्राकृतिक रबर जो होता है, रबर तो ऐसे भी प्रयोग, रबर को हम दो तरह से प्रयोग कर सकते हैं, एक तो प्राकृतिक रबर के रूप में और दूसरा संश्लिष्ट रबर के रूप में। तो प्राकृतिक रबर तो देख लिए कि प्राकृतिक रबर Aisoprin जो कि हैविया ब्राजिलिनिसिया नामक जो पौधा है उससे प्राप्त किया जाता है और उसके बाद बनता है, और रबर में उच्च प्रत्यस्थता के कारण इसे प्रत्यस्थता बहुलक या इलास्टोमर कहा जाता है। अब आते हैं कि रबर को दो तरह से प्रयोग किया जा सकता है, एक होता है प्रत्यस्थता कृत्रिम बहुलक और एक होता है प्राकृतिक बहुलक। तो प्राकृतिक बहुलक के रूप में तो Aisoprin का बहुलक का प्रयोग किया गया। संश्लिष्ट बहुलक के रूप में जो कृत्रिम रबर होता है इसमें बहुत सारे monomer का प्रयोग किया जाता है।
Aisoprin का भी, क्योंकि यह संश्लिष्ट सेमी संश्लिष्ट भी कह सकते हैं, क्योंकि कृत्रिम रबर बनाने का मतलब कि इसमें कुछ ना कुछ प्राकृतिक रबर का भी उपयोग लिया जाता है और ऊपर से भी मिलाया जाता है। जैसे कि आइसोप्रीन देखा जाए तो प्राकृतिक ही रबर होता है। जब प्राकृतिक रबर के साथ हाइड्रोकार्बन यानी कि हाइड्रोजन प्लस कार्बन का जो हुआ hydrocarbon butadiene chloroprene styrene cyclopentadiene, जहां प्राकृतिक रबर में आइसोप्रीन का ही बना होता था, वहीं संश्लिष्ट रबर बनाने के लिए जब होता है या जब कृत्रिम रबर बनाया जाता है उसके लिए हमें आइसोप्रीन हाइड्रोकार्बन, आइसोप्रीन हाइड्रोकार्बन और ब्यूटाडीन का प्रयोग किया जाता है। Isoprene, hydrocarbon, butadiene, chloroprene, styrene, cyclopentadiene, इन सबों को मिलाकर कृत्रिम रबर बनाया जाता है। मुख्य रूप से हमेशा पूछता है कि क्लोरोप्रीन किस रबर का प्रयोग किया जाता है, प्राकृतिक रबर में या कृत्रिम रबर में, तो कहेंगे कृत्रिम रबर में। या क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि जो कृत्रिम रबर होता है, जो संश्लेषित रबर होता है, उसमें किसका प्रयोग किया जाता है, तो स्पेसिफिक नाम अगर देता है तो क्लोरोप्रीन का के नाम दे सकता है कि क्लोरोप्रीन का प्रयोग किया जाता है। ये हुआ कृत्रिम रबर। अब हुआ कि कृत्रिम रबर कौन-कौन से कृत्रिम रबर हो गए, रबर के प्रकार कौन-कौन से हैं, तो उसको देखेंगे तो कहेंगे कि नियोप्रीन, नियोप्रीन भी क्या है, एक रबर ही है। दूसरा होता है ब्यूना एन और ब्यूना एस, ये भी रबर का ही प्रकार है। नियोप्रीन, ब्यूना एन, ब्यूना एस और थाइकोल रबर का ही प्रकार है। कौन? नियोप्रीन कहेंगे, ब्यूना एन कहेंगे, ब्यूना एस और थाइकोल, ये सारे के सारे क्या है, रबर का ही प्रकार है। ब्यूना एन से क्वेश्चंस बनता है कि ब्यूना एन जो रबर है इसका प्रयोग वाहन और वायुयान की जो ईंधन होता है उसके जो पाइप, ईंधन ले जाने के लिए जो पाइप होता है उसको बनाने में ब्यूना एन जो रबर है, ब्यूना एन रबर का प्रयोग किया जाता है। यानी कि ब्यूना एन रबर है, ब्यूना एन रबर का प्रयोग वाहन और वायुयान की जो ईंधन के लिए जो पाइप ले जाता है उसको बनाने के लिए और सुरक्षित जो दस्ताने होते हैं उसको बनाने के लिए हमें ब्यूना एन का प्रयोग किया जाता है। जबकि जो ब्यूना एस होता है, ब्यूना एस जूते के सोल और जो हिल्स होते हैं उसको बनाने के साथ साथ जो च्युइंगम हम लोग खाते हैं, च्युइंगम बनाने में भी ब्यूना एस का ही प्रयोग किया जाता है। यानी जूते के सोल, हिल्स और जो च्युइंगम होता है उसको बनाने के लिए भी ब्यूना एस का ही प्रयोग किया जाता है। थाइकोल, थाइकोल देखते हैं, थाइकोल रबर के रूप में प्रयोग करते हैं तो थाइकोल हुआ। नियोप्रीन, ब्यूना एस, ब्यूना एन और क्या होता है थाइकोल, ये सारे के सारे क्या हैं, रबर के प्रकार ही हैं।
रबर से और क्वेश्चंस बन सकता है कि वल्कनीकरण क्या है, यानी कि वल्कनाइजेशंस क्या है। वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशंस क्या है? रबर को, रबर को मजबूत बनाने के लिए, उसको लचीला बनाने के लिए, उसको शक्तिशाली बनाने के लिए उसमें सल्फर मिलाया जाता है, यानी कि रबर को सल्फर की उपस्थिति में गर्म किया जाता है। जब रबर को सल्फर की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो इस क्रिया को हम वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशंस कहते हैं। वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशंस कहते हैं। फिर से समझते हैं कि जब रबर को सल्फर, रबर को सल्फर के साथ गर्म किया जाता है, रबर को सल्फर के साथ गर्म किया जाता है, इस क्रिया को हम वल्कनाइजेशन या वल्कनीकरण कहते हैं। अब रहा बात कि वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशन किया ही जा, क्यों जाता है रबर का, तो जब रबर का वल्कनीकरण या वल्कनाइजेशन इसलिए किया जाता है ताकि रबर शक्तिशाली बन सके और उसमें प्रत्यस्थता की गुण शक्तिशाली और प्रत्यस्थता के गुण क्या हो सके, बढ़ सके, यानी कि उसके शक्ति और प्रत्यस्थता को बढ़ाने के लिए ही हम रबर को वल्कनाइजेशन करते हैं। दूसरा बात कि जब रबर को सल्फर के साथ गर्म किया जाता है तो होता क्या है, तो सल्फर के अणु, सल्फर के अणु के कारण रबर के अणु में, यानी कि जब सल्फर उसमें मिला दिया जाता है तो सल्फर के कारण जो रबर के अणु जो होते हैं उसमें मिल जाने के कारण क्या होता है कि उनके अणु त्रिविमीय त्रियक संयोजक यानी कि थ्री डी क्रॉस लिंकिंग कर लेते हैं। जैसे ही हम सल्फर को रबर के साथ गर्म करते हैं तो जो रबर के अणु हैं एक दूसरे को त्रिविमीय त्रियक संयोजन यानी कि थ्री डी जो क्रॉस लिंकिंग की तरह क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं, जिससे कि क्या आ जाती है, उसमें मजबूती आ जाती है, शक्ति आ जाती है और प्रत्यस्थता के गुण भी क्या हो जाती है, उसमें आ जाती है। इसलिए हम क्या करते हैं, वल्कनीकरण करते हैं, यानी कि वल्कनाइजेशन करते हैं। टायर बनाने में, बैटरी में जो टायर और बैटरी होता है, टायर और बैटरी में बनाने में इसी प्रकार के रबर यानी सल्फर युक्त रबर का ही प्रयोग किया जाता है। टायर बनाना हो या बैटरी का जो बनाने के लिए जो ढांचे के रूप में प्रयोग करते हैं उसमें भी इसी प्रकार के रबर का प्रयोग किया जाता है। फिर क्वेश्चंस और बन सकता है कि क्वेश्चंस बन सकता है कि टायर जब बनता है, जब टायर बनता है उसमें कार्बन की मात्रा भी मिलाई जाती है। पूछता है कि किस प्रकार के रबर, तो कार्बन युक्त रबर का जो टायर वाहन वा, जो वायुयान है, जो वाहन है, उसके जो टायर होते हैं उसमें प्रयोग के रूप में जब टायर बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि कार्बन मिलाकर बनाया जाता है।
तो यहाँ तक हमने देख लिया। तो एक बार रिकॉल करते हैं आज इसमें क्या पढ़े, और उसके बाद उसमें पहले हम लोग पढ़े कि बहुलक क्या है, तो पूछे कि बहुत सारे एकलकों के मिलकर जो बना उसको बहुलक कहते हैं। या पॉलीमर्स क्या है, तो कहेंगे कि मोनोमर्स के समूहों को पॉलीमर्स कहेंगे, ये पढ़े। फिर देखें कि बहुलक कौन कौन से होते हैं, कितने प्रकार से, प्राकृतिक बहुलक, संश्लिष्ट बहुलक और सेमी संश्लिष्ट बहुलक कह सकते हैं। यानी कि उसके बाद देखें कि प्राकृतिक बहुलक में क्या है, तो कहेंगे कि सेलुलोज, किसका मोनोमर, जो सेलुलोज होता है इसका मोनोमर क्या है, तो कहेंगे सेकेराइड, क्योंकि पॉली जो तो खुद लगा है बनाने के लिए, तो कहेंगे कि सेकेराइड का बहुलक है। स्टार्च, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन किसका है, तो ग्लूकोज के। प्रोटीन एमिनो एसिड से, डीएनए न्यूक्लिक एसिड से, प्राकृतिक रबर Aisoprin से प्राप्त किया जाता है। Aisoprin का सूत्र सी फाइव एच एट होता है। Aisoprin किस पौधे से प्राप्त किया जाता है, तो हैबिया ब्राजिलिनिसिया। दूसरा, रबर में उच्च प्रत्यस्थता के गुण के कारण, जो रबर होता है उच्च, उच्च प्रत्यस्थता के गुण के कारण इसे प्रत्यस्थ बहुलक या इसे इलास्टोमर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इलास्टोमर भी कहा जाता है। उसके बाद हमने देखा कि कृत्रिम बहुलक जो है उसका प्रयोग, जो कृत्रिम बहुलक है उसका प्रयोग के रूप में हमने देखा कि संश्लिष्ट बहुलक मोनोमर के रूप में Aisoprin जो होता है, Aisoprin, हाइड्रोकार्बन, ब्यूटाडीन, क्लोरोपिन, एस्ट्राइनिन इत्यादि का प्रयोग किया गया। तो इतना सारे क्वेश्चंस को हम लोग ने देखा। अब जो आगे आने वाला जो video होगा इसके कुछ और बने, जैसे कि संश्लिष्ट बहुलक में प्लास्टिक, प्लास्टिक पढ़ेंगे, प्लास्टिक पढ़ने के बाद रेशा पढ़ने वाले हैं, एक चैप्टर इसका और थ्योरी क्या आएगा, उसके बाद इसमें एक video बनाएंगे हम लोग जिसमें कि क्वेश्चंस कौन-कौन से इस चैप्टर से क्वेश्चंस बना है उसको देखेंगे, और उसके बाद आगे कोई चैप्टर, अगला कोई चैप्टर देख लेंगे कि आगे कौन सा चैप्टर है उसको फिर पढ़ेंगे। तो thank you दोस्तों इतना देखने के लिए, और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें। और एक बात और कि जब हम लोग साइंस पढ़ना स्टार्ट कर चुके हैं तो हम लोग इसमें ग्रुप डी से अगला बार कौन-कौन से क्वेश्चंस बन चुके थे ग्रुप डी में इस केमिस्ट्री से, उसको भी इंक्लूडिंग कर लेंगे जो ऑब्जेक्टिव का video आएगा उसमें। उसके साथ-साथ उसके सिलेबस को देखते हुए ही हम लोग क्या करेंगे, अधिकतर पढ़ने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आगे आने वाला जो एग्जाम है ग्रुप डी का ही है, इसलिए उसको देखेंगे। तो thank you दोस्तों लास्ट तक video देखने के लिए, और इस चैनल को जो d_education है इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उसके साथ साथ सब्सक्राइब एंड लाइक भी करें, और कमेंट्स में लिख के बताएं कि कौन-कौन सी कमियां हैं ताकि उसको दूर किया जाए और, और क्या सुधार होने की संभावना है और उसको सुधारा जा सके। Thank you दोस्तों।